हेलो एवरिवन एक बार फिर स्वागत है आप सभी अपने यूट्यूब चैनल पर तो फ्रेंड जैसा कि आप थमनेल पर देखी चुके हो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे अच्पी जीके के कुछ इंपोर्टन कॉश्चन जो में लिए आपको अगामी अच्पी प् फ्रेंड जैसा कि इस वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो के कुछ नमर फर्स्ट है इसमें बोला गया कि हिमाचल प्रदेश अनिवारिया प्रात्मिक शिक्षा अधिनियम जो था वो किस वर्ष में लागू किया गया था तो कुछ नमर फर्स्ट का जो राइटन से र इसमें युद्ध संग्राल्या जो है वो कहां पर स्थीता है इसमें वर्मेमोरियल जो है वो कहां पर स्थीता है तो यह धर्मिशाला में है जो की डिस्ट के कांगडा में है अगले प्रिशन में चलते हैं इमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्या का दर्जा जो था वो कब परावत हुआ था तो इमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्या का दर्जा था वे 25 जनवरी 1971 को हुआ था और यह भारत का अठार वाराज्या बना था यह आपने याद रखन important question है कि इवार exam में question जो है वो पूछा गया है next question में चलते हैं तिब्वती धर्म गुरु दुलाई लामा जो थे वो धर्मशाला कब आए थे तो तिब्वती धर्म गुरु दुलाई लामा जो थे वो वर्ष 1969 में ये धर्मशाला आए थे नेक्स्ट कुशन में चलते हैं चमबा में रंग महल का जो सिला नियास था वो किस ने किया था तो चमबा में जो रंग महल है उसका जो सिला नियास था वो राजा उमेद सिंग ने किया था option number C जो है इस question का correct answer है next question में चलते हैं इमाचला प्रदेश में जन्मंच कारिकरम जो था वो कब परारंब हुआ था तो ये 3 जून 2018 को परारंब किया गया था भाजपा सरकार जब इमाचला प्रदेश में सरकार में थी 2017 से लेकर 2022 तक तो ये जन्मंच कारिकरम जो था वो भाजपा सरकार के समय ही चलाया गया था अभी कॉंग्रिस की सरकार है तो ये जन्मंच कारिकरम जो है वो फिलहाल बंध है next question में चलते है उदेपुर जो था वो किसका पुराना नाम था तो उदेपुर जो था वो आपको पता ये मरिकुल का प्राची नाम था और ये प्रेजंट में डिस्टिक लाहूल्स बीती में है उसी तरह आप से कुछन पूछ सकते हैं कि भ्र ecoor का प्राची नाम किया था ब्र का प्राची नाम ब्रंपुर था और उन्ना चा प्राची नैम जस्वा यह आपने याद रगना इंबोटन कोश्टन है कि वह एक्जाम में कोश्टन यहां से पूछ गये है और किनोवर का प्राची नाम जो तो उदेपुर का प्राची नाम था वे आपका जो मरेकुल था और यह उदेपुर जो है लाहॉल सपीती डिस्टिक में इस दित है अगले जलते हैं दरन गाटी अभ्यारने जो है दरन गाटी सेंचुरी हिमाचर प्रदीश के किस जिले में है तो यह डिस्टिक शिमला में है और आप्शन नम्बर ए जो है इस कोश्टन का राइट एंसर है नेस्ट कोश्टन पे चलते हैं वैदिक काल में किस नदी को पुर्षणी के नाम से जाना जाता है निस्ट कुश्ट में चलते हैं कांगडा जो था वो कब चांगडजी ला कब बना था तो कांगडजी ला जो था एक सिप्तमा एक सिप्तमबर 1972 को बना था उप्रदेश की दharmłe द्यासत का था वे कब हुआ था तो आपको पता है वर्ष नीस ऑन्यन तो आपको बता हैं माचल प्रदेश के इतियास में धामी कांड जो था वो राज्या की काली घटना में से एक है और धामी एक छोटी सी रियासत थी जो राणाओं के शाशन की अधीन थी सुद्धांतरता संग्राम और राज्याओं के विरुद आवाज उठाने के वर्ष में सुद्धांतरता विरुद में वर्ष उनिस उन्तारिस में धामी रियासत में गोली वारी की इसके बाद इसे इस गोली कान की जाज करिए एक समिती का जो गठन था वेक किया गया था और धामी गोली कान कब वह था 16 जुलाई 1949 को वह था अगर आपसे कुशन में पूछा जा परसित सुलोनी देवी मंदर जो है माचल बदेश के सोलन में स्थित है और सुलोनी देवी दुर्गा या पार्वती का प्रमुख रूप है यह आपने याद रखना है सुलोनी देवी जो है वो दुर्गा या पार्वती का प्रमुख रूप है जिने देवी शक्ती के नाम से भी जाना जाता है और माता का शलोनी रूप और ग्या निर्मान शरक्षन और विनाश की जड़ है और ये सोलन लोगों की पारिवारिक देवी भी है Next question में चलते हैं इसमें बोला गया है कि सिर्मोर रियासत सिरमोर यासत के जुसन स्थापक थे वे कौन थे तो सिरमोर यासत के जुसन स्थापक थे वे राजा रसालू थे option number B is question का right answer है option number B is question का correct answer है रंजोर सिंग के अनुसार सिरमोर यासत का नाम सुलो कीना था इसकी स्थापना 1149 सिस्वी में जैसल मेल के राजा सालवाहन के पुत्र राजा रसारू ने की थी और उसकी राज़ानी सिर मोर ताल थी अगले प्रिश्ट में जलते हैं 1805 में कांगडा पर किस ने आकर्मन किया था 1805 में कांगडा पर अमर सिंग थापा ने आकर्मन किया था option number 6 इस question का correct answer है 1805 में कांगडा पर आकर्मन 1805 में कांगडा पर आकर्मन अमर सिंग थापा ने किया था वो त्री नेपाल के गोसाई कुंड में प्राणों का त्याग किया था अगले प्रशन में जलते हैं इसमें बोलागे कि किस सादू की पूजा सिर्मोर में की जाती है तो आपको पता है सिर्मोर में जमदगनी रिशी की पूजा की जाती है सिर्मोर में जमदगनी सादू की पूजा का प्रचलन है जमदगनी एक सादू थे जो ब्रिगु बंशी रिची के पुत्र थे इनकी गणना सब त्रिशियों में होती है पुराणों के निसार इनकी पत्डी रेणुका थी बव इनका आश्रम सरस्वती नदी के तठ परस्ते थ नेक्स्ट प्रचेश में बृत्मान में हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंतरी कोशन है तो अलगा परस्त में हिमाचल करदेश के के बन क्यों है next question में जलते हैं माचल प्रदेश के मंडी जिला में रिवालसर के साथ कौन सा संत जुड़ा है तो रिशी लोमस जो है इस question का right answer है रिशी लोमस का जो संबंध है वे मंडी जिले के रिवालसर से है माचल प्रदेश के कौन से जिले में बिजली महादेब मंदर सीता है तो बिजली महादेव मंदर जो है वो आपका डिस्टिक के कुलू में है option number A जो है इस question का right answer है अगले प्रश्ण में चलते हैं माचल प्रदेश के कौन से जिले में गोची तेवार मनाया जाता है तो गोची तेवार जो है वो लाहोल स्पीती district में मनाया जाता है option number C जो है इस question का correct answer है अगले प्रश्ण में चलते हैं माचल प्रदेश के कौन से जिले में जोरी लोग नरित्या होता है तो जोरी लोग नरित्या जो है वो आपका डिस्टिक सर्मोर में होता है option number C जो है इस question का correct answer है Next question में चलते हैं माचलव प्रदेश का पूरातन यानिके सबसे पूराना हाइडल प्रोजेक्ट जो है वो कौन सा है तो वो शानन जो है इस कुशन का रहा है तंसरे डिस्टिक मंडी में है जो गिंदर नगर में है यह आपने याद रखना है और यह पंजाब सरकार के अधीन है यह आपने याद रख रहा है अगर आपसे कुछन पूछा जाएगी शानन हाइड्रो एलेक्रिक प्रोजेक्ट जो है वो किस गोर्मेंट के अधीन है किस गोर्मेंट के अंडर है तो यह पंजाब गोर्मेंट के अंडर है अगले प्रशन में चलते हैं माचल प्रदेश में आम इंस्टिटीट ओफ एडवांस टेडिस जो है वो स्टीत है तो यह समर हिल शिमला में है उप्शन नम्बर एस कोशन का राहिट इंसर है नेक्स्ट कुशन में जलते है माचले पडेस के किस जिले में भादल गलेशियर्स देता है तो यह रिस्टी के कागरा में है लोड में नेकिकाह जिलते हैं निर्मन में भुंड़ा तियोहार जो है वो कितने अंतराल के बाद संपन होता है तो भुंड़ा उस्वा हमने कई बार डिस्कस किया है ये 12 वर्षों के बाद मनाया जाता है और ये इनका जो संबंध है वो भगवान पर शुराम से हैं अगले प्रश्म जलते हैं किसने अपनी पुत्री चंपवती के नाम पर चंबा कस्वे का नाम दिया था तो राजा साहिल बर्मन ने अपनी पुत्री चंपवती के नाम पर चंबा कस्वे का नाम दिया था अगले पर चलते हैं कांगडा कीला का निर्मान जो था किस ने करवाये था तो कांगडा कीला जो है कांगडा फोर्ड जो है उसका जो निर्मान था विरा शुशरमा चन नहीं किया तो option number और डी इस question का राइटन से नहीं इस वीडियो को लास्ट कुशन है हिवाचलपदेश में 84 मंदर जो है वो कहां पर है तो 84 मंदर जो है वो आपका भरमोर में है जो की डिस्टिक चमबा में इस देथ है तो friends आज की इस वीडियो बसे तना ही आज हमने HPGK के कुछ important question डिस्कस किये जो में लिए आपको आगामी HP police constable और HP पतवारी की exam में ये question जो होंगे वो आपको काफी helpful सावित होंगे तो friends I hope आपको ये वीडियो बसंद आई होगी तो वीडियो को like, share and comment जरूर कर दें चाहिए लिगो subscribe भी जरूर कर दें और bell icon press करना न भूले all notification ओन कर दे दाकि मेरे आने वाली हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो friends आज की इस वीडियो में बसे तना ही तो thank you friends